Japanese language को कैसे सीखें, किस तरह से हम फास्ट Japanese language को सीख सकते हैं, मैंने इस चैनल पे आपको कई बार कई तरह से बताया है। बेसिक के बारे में भी बताया, एडवांस के बारे में बताया, लेकिन आज का जो ये वीडियो है ये बिल्कुल देसी भाषा में, बिल्कुल ओरिजिनल वे में मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो मैं एक्चुअली फील करता हूँ, जो मैं एक्चुअली सोचता हूँ, जो मैं स्टूडेंट्स को हमेशा बताना चाहता हूँ, वो ये है कि जापानीज़ को अपनी गर्लफ्रेंड बना लो। जी हाँ, इसका ये मतलब है कि जापानीज़ में जिस तरह से जो जो हम स्ट्रगल्स करते हैं और जिस तरह से हम लैंग्वेज को तेज़ी से सीखते हुए आगे जाते हैं और सक्सेसफुली JLPT को पार करते हैं, वो बहुत ही सिमिलर है किस तरह से हम अपनी गर्लफ्रेंड को मेंटेन करते हैं। अगर आपको सुनने में थोड़ा सा अजीब लग रहा है तो ध्यान से सुनिए। मैंने इस वीडियो को कुछ पॉइंट्स में डिवाइड किया है, जैसे कि सबसे पहला पॉइंट है बी पेशेंट। बी पेशेंट का क्या मतलब है? देखिए, चाहे Japanese language थोड़ा सा स्टार्टिंग में सीखते समय थोड़ा सा नखरा करेगी, थोड़ा सा गुस्सा हो जाएगी, तो आपको उसको मनाना है, आपको पेशेंस रखनी है, आपको उसको मनाना है और उसके साथ साथ चलते जाना है। अगर वो बहुत मुश्किल हो गई है तो आपको पेशेंस रखनी है कि मैं पहले वेट करता हूँ, इंतज़ार करता हूँ कि मेरा लेवल उस लेवल तक आ जाए जो मुझे मुश्किल लैंग्वेज भी समझ में आनी शुरू हो जाए। दूसरा पॉइंट है बी ऑनेस्ट। बी ऑनेस्ट का क्या मतलब है कि अगर आपने कोई डिसिप्लिन, कोई प्लान, कोई शेड्यूल बनाया है तो उसके लिए आप कमिटेड रहिए, ऑनेस्ट रहिए। अगर आपने पहले से कमिट कर दिया, बहुत बड़ी बड़ी बातें कर दी, बहुत बड़े बड़े प्रोमिसेस कर दिए और उसके बाद फिर उसको फॉलो नहीं करा, तो ऑब्वियसली Japanese language आपको दो महीने तीन महीने बाद अपना रिजल्ट दिखाएगी, ठीक है। तो फिर आप सोचोगे कि काश मैंने स्टार्टिंग से ही डिसिप्लिन को फॉलो किया होता। एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है अप्रिशिएट हर। अप्रिशिएट का मतलब है कि अगर आप Japanese language को ध्यान से देखेंगे, थोड़ा सा बेसिक के बाद अगर आप इंटरमीडिएट में जाएंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि Japanese language एक बहुत रिच लैंग्वेज है। इसमें ऐसे ऐसे एक्सप्रेशंस हैं जो कि हिंदी और इंग्लिश से भी कवर नहीं होते। अगर आप और एडवांस लैंग्वेज में जाएंगे तो आप देखेंगे कि Japanese language बहुत ब्यूटीफुल लैंग्वेज है। तो अप्रिशिएट हर, इसका मतलब है कि आप उन उसकी ब्यूटी को एडमायर कीजिए और Japanese language को बताइए कि क्यों मैं तुम्हारे पीछे पड़ा हुआ हूँ, क्योंकि तुम खुद इतनी ब्यूटीफुल हो और तुम डिज़र्व करती हो इतनी मेहनत, इतनी डेडिकेशन, इतना डिसिप्लिन और एक डिफाइंड प्लान। इसके बाद अगर मतलब गर्लफ्रेंड के पॉइंट से हटके मैं प्रोफेशनलिज्म के बारे में बोलूँ तो हमेशा अपने आप को मोटिवेटेड रखिए कि अगर मैं इस लेवल को पार कर लूँगा या मैं N three N two level को पार कर लूँगा या जो भी आपका टारगेट है, चाहे वो जॉब है या जो भी चीज़ है, उसको अगर मैं कर लूँगा तो क्या विजुअलाइजेशन करिए, क्या मेरा लेवल होगा, हैप्पीनेस लेवल होगा, ठीक है, लाइफ जीने का जो लेवल होगा मेरा, तो वो Japanese language आपको वो वो चीज़ें दे सकती है। जैसे एक बहुत अच्छी रेप्यूटेड कंपनी में जॉब, इंटरनेशनल एक्सपीरियंस, एमएनसीज का एक्सपीरियंस, ठीक है, Japanese language में जापानीज़ लोगों के साथ बात करना, इवन Japan जाने का चांस सिर्फ इसी चीज़ को लेके कि आपकी जापानीज़ अच्छी है तो जापानीज़ इंप्रेस हो गए और उन्होंने अपने आप आपको हायर किया Japan की कंपनी में, तो ये बड़े बड़े पर्क्स आपको और बहुत ही अच्छी सैलरी, जो कि कन्वेंशनल कोर्स को कंपेयर किया जाए तो जिसमें आपको पहले बहुत तीन चार साल पाँच साल लगभग पढ़ाई करने के बाद बहुत बड़े कंपटीशन से पार होने के बाद जॉब मिलती है। तो ये सब पर्क्स हैं, ये सब फ़ायदे हैं, ये सब एडवांटेजेस हैं। एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है listen to her. Listen to her का मतलब है कि आप उसकी भी बात सुनिए। Japanese language अगर मुश्किल है तो ये समझिए कि क्यों मुश्किल है, क्या ये मुझे ही नहीं आ रही, मुझे ही मुश्किल लग रही है या सच में इतनी मुश्किल है, ठीक है। दूसरी बात कि ज़्यादा से ज़्यादा सुनिए, Japanese language की बात सुनिए। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि आप अगर उसको समझते हैं, जैसी वो लैंग्वेज बनी हुई है उसको एज it is, मैंने देखा है कई स्टूडेंट्स इंग्लिश में ट्रांसलेट करने की कोशिश करते हैं, यो और सो में क्या डिफरेंस है, राशि इससे कैसे मिलता जुलता है, इंग्लिश में इसका क्या मीनिंग है, तो उसको ना तोड़िए मत, उसको एकदम हार्ड ट्रांसलेशन मत करिए, उसको सीखिए, थोड़ा सा आगे बढ़िए, फिर नया एक्सप्रेशन आया मेरे पास तो उसको फिर से वैसे सीखने की कोशिश करिए। तो इसके साथ आपको रहना पड़ेगा, इसके साथ, इसकी आदतों के साथ, इसके बिहेवियर के साथ आपको अपने आप को मैच कराना पड़ेगा। एक बहुत बड़ा पॉइंट और आता है, willing, be willing to take the blame, यानी कि आप हमेशा तैयार रहिए ब्लेम लेने के लिए। कहते हैं ना कि रिलेशनशिप में हमेशा हमें सॉरी ही बोलना पड़ता है, तो इसका ये मजाक की बात नहीं है, इसका ये मतलब है कि मैं विलिंग हूँ अपने रिलेशन को मेंटेन करने के लिए। क्यों? क्योंकि मैं ब्लेम अपने ऊपर लेने को तैयार हूँ। आप जापानीज़ को सॉरी बोलिए अगर आपका कोई एग्ज़ाम फेल हुआ है, भगवान ना करे एग्ज़ाम फेल हुआ है या फिर आपके मार्क्स कम आए हैं, तो आप ब्लेम अपने ऊपर ही डालिए कि लोग हैं जो Japanese language में सक्सेसफुल होते हैं, मैं नहीं हो पा रहा हूँ, तो मेरे अंदर ये ये कमी है, क्या मैं इसको इम्प्रूव कर सकता हूँ, या अगर इम्प्रूव नहीं कर सकता तो क्या इसका कोई दूसरा सॉल्यूशन है जो लोग करते हैं, ठीक है। गाइडेंस देखिए, काम आप ही को करना है, गाइडेंस देने के लिए दोस्त हैं, लोग हैं, nihongomax डॉट कॉम भी है। nihongomax डॉट कॉम पर अगर आप जाएंगे तो डिवाइडेड मटेरियल आपको पूरा listening के साथ, कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस के साथ मिलेगा, ये मैं कई बार आपको बता चुका हूँ। तो गाइडेंस हमेशा हमें अवेलेबल है, बस ये है कि आपको ब्लेम लेना अपने ऊपर विलिंगली लेना ज़रूरी है, क्योंकि ब्लेम लेने से होता है कि आज मैंने ये गलती करी है तो कल मैं इस गलती को सुधार दूंगा। देखिए फास्टेस्ट तरीका है, सबसे तेज़ तरीका है। अगर आप ब्लेम हंड्रेड परसेंट अपने ऊपर ले लेते हो, अगले दिन वो साफ हो जाता है, अगले दिन आप उसके कमांडिंग ऑफिसर बन जाते हैं। ये भी एक बहुत अच्छा पॉइंट है, हर चीज़ अपने ऊपर नहीं लेनी, कमांडिंग ऑफिसर भी बनना है। अगर आप एक Dokkai को रीड कर रहे हैं तो एक ही लाइन मैंने एक बार में रीड कर दी, दूसरी लाइन दूसरी बार में रीड कर दी, तीसरी लाइन तीसरी बार में रीड कर दी। अगर इस तरह से आप कमांडिंग ऑफिसर बन के कंट्रोल कर सकते हैं Japanese language को, तो बस आपका काम खत्म। देखिए फाइनली मैं आपको इस वीडियो को कंक्लूड करना चाहता हूँ। एक गर्लफ्रेंड को क्या चाहिए होता है, जैसे अगर हम पूरे वीडियो को समराइज़ करें, रेस्पेक्ट, ह्यूमर और फ्रीडम, ये तीन चीज़ें मैं निकाल के देना चाहता हूँ आपको, ठीक है। सबसे पहली बात, रेस्पेक्ट कीजिए, Japanese language की रेस्पेक्ट कीजिए, Japanese language भी आपकी रेस्पेक्ट करेगी। दूसरा पॉइंट है फ्रीडम। फ्रीडम का मतलब है कि आप उसको फ्रीडम दीजिए। अगर तुम्हारा लेवल बहुत हाई जा रहा है तो कोई बात नहीं, मैं वेट करूंगा और उसके बाद मैं इस लेवल तक पहुंच जाऊंगा कि तुम्हारे लेवल को मैच कर पा रहा हूं। चाहे वो N two लेवल है, चाहे वो N one लेवल है, चाहे वो जॉब का इंटरव्यू है, सब कुछ सब कुछ प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है। और फाइनली जो पॉइंट आता है ह्यूमर। ह्यूमर का मतलब होता है, ह्यूमर का तो मतलब मजाक होता है, लेकिन यहाँ पर जो सिचुएशन फिट बैठ रही है उसमें हम कह सकते हैं कि ह्यूमर का मतलब है अपने ऊपर ह्यूमर लीजिए। अगर कुछ भी सक्सेसफुल नहीं हो पाया मेरे साथ तो कोई बात नहीं, मैं खुश हूँ, मैंने अपना मजाक खुद उड़ा लिया, ठीक है। अगले दिन आपको वो सक्सेस मिल जाएगी। This is definitely I am sure of it, ठीक है। और कभी भी आपको कोई दिक्कत आए तो nihongomax dot com पे बेसिक से लेकर एंड तक, एन फाइव से लेकर एन वन तक, kaiwa से लेकर बिजनेस लैंग्वेज तक, सब कुछ सब कुछ डिवाइडेड कंटेंट्स में दिया हुआ है। आपको सिर्फ टेन डॉलर्स या ट्वेंटी डॉलर्स के अंदर आपको सारी Japanese language आप सीख सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन योर स्पीड, आप कितना टाइम लगाते हैं, कितनी मेहनत करते हैं, कितना एफर्ट करते हैं, and you will be definitely successful in Japanese language. Thank you so much.